पुलिस थाने की इमारत के पास ही सराबियों का डेरा, शराब बंद जिले की हैरत अंगेज तस्वीरें चंदरपूर जिले में जहां सराब बंदी है जहां से खुद महराष्ट के वित्त मंत्री ने चुनाव जीता था उसी बलारपूर पुलिस स्टेशन की नई इमारत के पास ही सराबियों ने अपना डेरा डाल लिया है आपको बता दें कि जिले में 2015 से ही पूरी तरह से शराब बंदी लागू है शराबंदी लागू करने में जिनका अहम योगदान रहा उनी के चुनावी शेतर में सराबियों की ऐसी तस्वीरों का आना सही माइन में पृर्शाशन के दावों की पोल खोल कर रख रहा है बलारपूर पुलिस स्थाने की नई इमारत बनकर खड़ी हो चुकी है लाल किले की तरजबर बनाई गई इस इमारत पर तकरीबन 10 करोड का खर्चा आया है इसमें गौर करने वाली बात यह है कि बलारपूर पुलिस स्थाने में थैनात थानेदार परदीव सिरसकार जिनकी बदली पिछले साल ही हो चुकी है जिनोंने कुछ कारण वर्स अपनी बदली को एक्स्टेंट करा लिया पिछले महा इनकी बदली की फिर हवा चली लेकिन शिरसकार जी ने पुलिस स्थाने के उदगाटन होने तक का समय फिर से मांग लिया जब पुलिस स्थाने के परिसर में ही खुले आम सराब सेवन कर सराबी डेरा जमाई रहते हैं वहां से अधिकारियों को जानने को तयार नहीं है यह संसोधन का विश्य जरूर है बललार सा पुलिस स्थाने की हद हर गली में महले में शराब बेची जाती है नगर पालिका के डंपिंग ग्राउंड की तरब से सराब से भरी पेटियों से ट्रक ट्रकों से उतारी जाती है फिर भी पुलिस खुद का नाम चमकाने के लिए कुछ कारवाई कर FIR मेंटेन करती रहती है